Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी PFMS वेब पोर्टल के ऊपर। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने कोई vendor को मैप किया हुआ है या फिर vendor को ऐड किया हुआ है, आप उसके जो डाटा है अगर उसमें आप चेंजेस करना चाहते हो, उसको एडिट करना चाहते हो, तो वो आप एडिट कैसे कर सकते हो, आप उसमें चेंजेस कैसे कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो यहाँ पर मैं PFMS वेब पोर्टल पर जाऊंगा एंड then यहाँ पर मैं लॉगिन के ऊपर जाऊंगा। लॉगिन से आप लॉगिन करोगे अपने जो डाटा एंट्री ऑपरेटर अकाउंट है आपका, जहाँ से आप एंट्रीज करते हो, तो डाटा ऑपरेटर का अकाउंट या डाटा एंट्री का अकाउंट जो भी आपका होता है, एंड then वहां से आप लॉगिन करोगे। एंड then login करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से जो उसकी स्क्रीन है वो आपके सामने डिस्प्ले करवा देगा। ये आपकी एक मेन स्क्रीन है, होम स्क्रीन है। अब यहाँ पर आपने करना क्या है, यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक मास्टर नाम का एक यहाँ पर टैब हमारे पास अवेलेबल है। मास्टर में जाकर हमारे पास क्या है, vendor, और vendor में हमारे पास क्या ऑप्शन मिलेगी, मास्टर, vendor एंड मैनेज। आपने यहाँ मैनेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे मैं तो हम मास्टर में जाएंगे, मास्टर में जाकर हम vendor में जाएंगे, vendor में जाकर हम क्या करेंगे, मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे। जब हम मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास जितने भी आपने रजिस्टर किए हुए हैं, देखिए यहाँ पर हमारे पास अलग अलग ऑप्शंस होते हैं, vendor रजिस्टर्ड बाय मी और vendor mapped what registered by other, वो vendor जिसको हमने मैप किया हुआ है और वो vendor जो हमने रजिस्टर किया है। तो सबसे पहले मैं इनकी बात करूंगा जिसको हमने रजिस्टर किया है। तो यहाँ पर आपके सामने उन सभी वेंडर्स की क्या आ जाएगी, डिटेल आ जाएगी। आपने सिंपली ये रेड कलर का जो आपके पास यूनिक कोड है यहाँ पर देखिए, यहीं पर आपने क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो उस vendor की जो डिटेल होगी वो हमारे सामने डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर हमें मिलेगा एक एडिट का बटन, आपने यहाँ पर एडिट के ऊपर क्लिक करना है और उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर डिस्प्ले करवा देगा। अब यहाँ पर आपने इसमें जो भी चेंजेस करनी है, चाहे उसके नाम में करनी है, चाहे उसके एड्रेस में करनी है, जैसे कि यहाँ पर मोबाइल नंबर उसका अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर नॉट अवेलेबल पर क्लिक करके उसका जो मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, फिल करके एंड then उसको क्या कर सकते हो, यहाँ से अपडेट कर सकते हो। तो यहाँ पर लास्ट में हमारे पास क्या ऑप्शन आता है, अपडेट का। जो भी आपने चेंजेस करनी है वो चेंजेस करके आप इसमें क्या कर दोगे, अपडेट कर दोगे, ये आपका रिकॉर्ड अपडेट हो जाएगा। इवन अगर आपके vendor का अकाउंट नंबर चेंज हो चुका है तो आप यहाँ से उसका जो पुराना अकाउंट नंबर है आप उसको यहाँ से डिलीट नहीं कर सकते, उसको सिर्फ डीएक्टिवेट कर सकते हो। तो यहाँ से आप उसको डीएक्टिवेट कर दो और यहाँ से सीधा उसके बैंक की जो न्यू इन्फॉर्मेशन है वो आप यहाँ पर फिल करके ऐड बैंक के ऊपर क्लिक करके उसको अपडेट कर दो, वो आपका रिकॉर्ड क्या हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। अब मान लीजिए कि आपने किसी एक vendor को क्या किया हुआ है, मैप किया हुआ है, उसको आपने कैसे चेंज करना है, तो प्रोसेस वही रहेगा, मास्टर में जाकर vendor में जाकर मैनेज पर आप जाओगे।
यहाँ पर आपके पास आएगा vendor mapped but registered by other. आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके पास वो vendor आ जाएंगे जिसको आपने क्या किया हुआ है, मैप किया हुआ है। तो जैसे कि मैंने इस vendor में कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ तो यही यूनिक कोड के नीचे जो आपके हैं यूनिक कोड, यहाँ पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पर vendor की इंफॉर्मेशन आएगी, यहाँ पर आपको मिलेगा एडिट का बटन। आपने यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगी उसकी इंफॉर्मेशन। तो जहां पर आप इसमें चेंजेस करना चाहते हो तो वो चेंजेस कीजिए एंड then last में आप क्या कर सकते हो, इसको अपडेट कर सकते हो चेंजेस करने के बाद। अगर आपने इसके अकाउंट नंबर में कुछ चेंजेस करनी है तो पहले वाले अकाउंट को आप डीएक्टिवेट कर दो अगर वो बंद हो चुका है, और नए वाले इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, फिल कर सकते हो। मान लीजिए कि एक vendor के दो अकाउंट्स हैं तो तब भी आप यहाँ पर एक और बैंक को आप क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। तो मल्टीपल अकाउंट्स भी आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे, और लास्ट में आप उसको क्या कर दोगे, अपडेट कर दोगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो vendor की इंफॉर्मेशन है उसको आपने अपडेट कैसे करना है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद।